हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ present perfect continuous tense. तो सबसे पहले हम इसकी पहचान देखेंगे कि इस tense की पहचान क्या होती है, हम कैसे पहचानेंगे कि कोई वाक्य दिया है उसमें कौन सा tense के अनुसार उसका अनुवाद करना है। तो इसके वाक्य के अंत में ता रहा है, ती रहे हैं, ते रहे हैं, ता रहा हूँ, ती रहा हूँ आदि शब्द आते हैं। यहाँ पे क्या होता है, कार्य जारी रहने का समय अवश्य दिया होता है। जैसे आठ बजे से, सुबह से, दो महीने से, दो साल से, यानी कि एक समय भी दिया रहता है कि काम कब से जो है शुरू हुआ। यानी प्रेजेंट परफेक्ट में होता क्या है कि कुछ काम हो चुका होता है, कुछ काम अभी आगे होने वाला है और कुछ हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखिए, महिमा आठ बजे से रोज़ाना ऑफिस जा रही है। यानी कि इस वाक्य में देखिए परफेक्ट कैसे हुआ कि वो काम कुछ हो चुका है। यानी कि महिमा जो है रोज़ इसके पहले भी ऑफिस आठ बजे जाती है और अभी भी वो जा रही है। इसीलिए यहाँ पे क्या होगा, present perfect continuous tense लगाया जाएगा। पहचानेंगे कैसे, देखिए लास्ट में क्या है, जा रही है। मैंने अभी बताया ना कि अंत में ता रहा है, ती रहे हैं, ते रहे हैं, ता रहा हूँ, जा रही हूँ, जा रहा हूँ, ऐसे अगर शब्द आते हैं वाक्य के अंत में तो वहाँ पे present perfect continuous tense होता है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, वे सुबह से अभ्यास कर रहे हैं। वे सुबह से, देखिए यहाँ पे कर रहे हैं और सुबह से एक समय भी दे दिया गया कि समय, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, present perfect continuous tense होगा। तो ये है, आप इस प्रकार से आप इसको पहचान सकते हैं। दोस्तों आप घबराइए बिल्कुल नहीं, वीडियो पूरा देखें, इसी वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और आपको पूर्ण रूप से समझ में आ जाएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अब देखिए present perfect continuous के कितने टाइप होते हैं। तो सबसे इसके चार पार्ट में बांटा गया है। पहला होता है affirmative sentence, यानी कि सकारात्मक वाक्य। सकारात्मक वाक्य सिंपल वाक्य। negative sentence नकारात्मक वाक्य, इसमें नहीं का प्रयोग किया जाता है, ठीक। interrogative sentence प्रश्नवाचक वाक्य, इसमें क्या है, क्वेश्चन वर्ड आता है, क्वेश्चन मार्क जो है से क्यों, क्या, ऐसे शब्द जो आते हैं वो क्या होते हैं, interrogative sentence में उस वाक्य को बदल देते हैं। चौथा आता है interrogative negative sentence, यानी कि नकारात्मक प्रश्नवाचक वाक्य। सेकंड और थर्ड को, यानी कि निगेटिव सेंटेंस और interrogative sentence जब एक ही में मिल जाते हैं तो फोर्थ जो टाइप है इसका जो है जन्म होता है interrogative negative sentence, यानी कि नकारात्मक प्रश्नवाचक वाक्य। तो ये चारों टाइप को मैं अलग-अलग पढ़ाऊंगा। तो आइए सबसे पहले देखते हैं दोस्तों, ये वीडियो में आपको विस्तार से मैं सेंटेंस पढ़ा रहा हूँ, तो घबराइए नहीं, वीडियो थोड़ा लंबा होगा। अगर पूरा वीडियो देख लेंगे तो आपको टेंस में कोई समस्या नहीं होने वाली है। तो आज मैं आपको affirmative sentence यानी कि जो मैंने चार पार्ट यहाँ बताए हैं उसमें अफर्मेटिव का वीडियो है ये, उसके बाद निगेटिव का वीडियो आएगा, उसके बाद इंट्रोगेटिव का आएगा और इंट्रोगेटिव निगेटिव का आएगा। अलग-अलग वीडियो बनाने का फ़ायदा ये है कि आपको चीज़ें विस्तार से सीखने को मिल जाती हैं। तो affirmative sentence यानी कि सकारात्मक वाक्य, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट सबसे पहले लिखेंगे, फिर हैज़ या हैव लगाएंगे। कैसे? हमारा जो सब्जेक्ट है ना, इसके अकॉर्डिंग अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है यानी कि एक वचन का है तो हैज़ का प्रयोग करते हैं, अगर बहुवचन का है तो हैव का प्रयोग करते हैं। उसके बाद बीन लगाएंगे, उसके बाद मेन वर्ब प्लस उसकी आईएनजी फॉर्म, मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखते हैं। उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद सिंस या फॉर का प्रयोग करेंगे। सिंस और फॉर का प्रयोग कैसे करना है इसका वीडियो मैं बना चुका हूं, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ वो वीडियो ज़रूर देख लें, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूं। प्लस अदर वर्ड्स, तो सिंस और फॉर का प्रयोग अभी मैं जब अनुवाद करवाऊंगा हिंदी से English में तो थोड़ा बता भी दूंगा, बाकी अगर आपको विस्तार से देखना है तो वो आप वीडियो ज़रूर देख लें एक बार। तो ये इसका होगा स्ट्रक्चर, यानी कि subject has have helping verb हो गए, फिर बीन प्लस मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, उसके बाद सिंस या फॉर लगाएंगे, फिर अदर वर्ड्स लिखेंगे। तो अब मैं ये जब अब पूरा वीडियो पूरा देखें, जब मैं अभी अनुवाद करवा, करवाऊंगा आपको तो चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। अब आते हैं इसके एग्जाम्पल पे। दोस्तों एग्जाम्पल आप पूरे देखिए, ताकि एग्जाम्पल में मैं बहुत सारे आपको डाउट इस पर क्लियर हो जाते हैं। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आप translation सीख नहीं सकते हैं। अगर आपने सिर्फ नियम सीख लिए, रूल्स आपको याद कर लिए, लेकिन तो अगर आपने लेकिन आपने प्रैक्टिस नहीं किया है ना, तो आप अनुवाद नहीं कर सकते, आप कोई ना कोई उसमें गलती कर देंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। यहाँ पे है मैं चार दिन से आप अपना काम कर रहा हूँ। यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, सबसे पहले मैंने बताया था कि सब्जेक्ट लिखते हैं, तो आई यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट है। उसके बाद क्या था, हेल्पिंग वर्ब हैव या हैज़ का प्रयोग करेंगे, तो आई के साथ आता है हैव, आई हैव. उसके बाद लगाते हैं been, been B double E N been. उसके बाद क्या करेंगे, लगाएंगे आपका हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब। तो डू, डू है, कर रहा है ना, करने की क्या होती है डू, उसकी थर्ड फॉर्म मेन वर्ब की I N G form doing, I have been doing. उसके बाद क्या है, ऑब्जेक्ट आएगा, तो ऑब्जेक्ट है अपना काम यानी कि my work, ये पूरा आपका ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक, ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, चार दिन। मैंने जब आप यहाँ पे फार का प्रयोग थोड़ा बहुत थोड़ा सा देख लीजिए, यहाँ पे फार और सिंस का प्रयोग कैसे करना है आपको। तो फार का प्रयोग कहाँ करेंगे, जहाँ पर जो है एक समय का अंतराल दिया होता है, यानी कि टाइम ड्यूरेशन दिया रहता है, चार दिन से, पाँच दिन से, छः महीने से, ठीक है।
दो घंटे से। और सिंस का प्रयोग कहाँ होता है, जहाँ पर एक फिक्स समय दिया होता रहता है, जैसे सुबह से, ठीक है, कल से। तो इसका एक शॉर्टकट तरीका है कि जहाँ पर एक संख्या के बाद जैसे चार घंटे या चार साल, जहाँ पर संख्या के बाद घंटा, साल, सप्ताह, वर्ष आता है, वहाँ पर फार लगता है और इसके अलावा जो है सिंस का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए ट्रिक अगर ट्रिक से अगर करें, यहाँ पे क्या लिखा है, चार दिन, चार क्या है, एक संख्या है, उसके बाद क्या आया, दिन आ गया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फार का प्रयोग करेंगे, for four days, F O U R D A Y S, four days. तो सिंस और फार के प्रयोग में कंफ्यूज नहीं होना है। अगर टाइम ड्यूरेशन दिया है चार दिन, एक टाइम ड्यूरेशन हो गया तो वहाँ पे फार लगाएंगे, इसके अलावा सिंस का प्रयोग करते हैं। तो जैसे जैसे आप और क्वेश्चन करवाऊंगा आपको, आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। गरिमा पिछले साल से रोज़ स्कूल जा रही है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, गरिमा। तो सबसे पहले गरिमा की स्पेलिंग लिखेंगे, G A R I M A, Garima ji को लिख दिया। उसके बाद लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब क्योंकि लगती है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, तो हैज या हैव का प्रयोग करेंगे। यहाँ पे गरिमा सिंगुलर है तो हैज लिखेंगे, हैज। उसके बाद लगाएंगे बीन। उसके बाद मेन वर्ब की third sorry I N G form, तो जाना, जा, जाना क्या जाता है गो, इसका I N G form हो जाएगा गोइंग। इतना हो गया, गरिमा हैज़ बीन गोइंग। उसके बाद ऑब्जेक्ट, तो कहाँ जाती है, स्कूल जाती है, to school, S C H double O L school. उसके बाद क्या है, पिछले साल से रोज रोज स्कूल जा रही है, तो एवरी डे, एवरी डे। अब देखिए यहाँ पे पिछले साल से, ठीक, यहाँ पे क्या है, एक फिक्स समय दिया है कि पिछले साल से, यहाँ पे क्या प्रयोग करेंगे, सिंस का प्रयोग करेंगे, S I N C E since last year. ये हो गया आपको इसका अनुवाद। Garima has been going to school every day since last year. अब आपको फार और सिंस का प्रयोग करना आ गया होगा। तुम शाम से एक आम खा रहे हो। अब यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट क्या है, यू, तो यू लिख देंगे यहाँ पे वाई ओ यू। अब यू हमारा सब्जेक्ट है तो ये कैसा होता है, प्लूरल होता है, तो यहाँ पे हैव का प्रयोग करेंगे हेल्पिंग वर्ब के रूप में, हैव। उसके बाद लगाएंगे बीन, उसके बाद मेन वर्ब, तो खाना ईट होता है, ईट की I N G form हो जाएगा ईटिंग, ईटिंग। उसके बाद object a mango, a mango, M A N G O mango. उसके बाद शाम से, अब यहाँ पे देखिए एक फिक्स समय दिया है ना, शाम से, तो हो जाएगा सिंस का प्रयोग करेंगे, since morning, since sorry morning नहीं इवनिंग, शाम से है, E V E N I N G evening. अगर यहाँ पर दिया होता दो घंटे से तो फॉर टू आवर लिखते, ठीक। चार दिन से लिखा होता तो फॉर फोर डेज लिखते, लेकिन शाम से है इसलिए सिंस का प्रयोग किया गया है क्योंकि एक फिक्स समय दे रखा है। तो आपका सिंस और प्रयोग, सिंस और फार का प्रयोग आपके जो है कैसे करना है ये आपका डाउट क्लियर होता जा रहा होगा। वे पिछले हफ्ते से अपना नाश्ता कर रहे हैं। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, दे, तो T H E Y they, वे पिछले हफ्ते से। अब आएंगे हेल्पिंग वर्ब, तो हैव का प्रयोग करेंगे क्योंकि दे हमारा क्या है, बहुवचन है। उसके बाद बीन लगा देंगे, उसके बाद मेन वर्ब कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, टेकिंग, टेक से बना है टेकिंग, इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी टेकिंग। फिर ऑब्जेक्ट अपना नाश्ता यानी कि their breakfast, B R E A break और fast, F A S, break और फास्ट को जोड़ दो तो क्या हो जाता है, ब्रेकफास्ट यानी कि नाश्ता। अब पिछले हफ्ते से, ठीक है, सिंस लास्ट वीक, सिंस पिछले हफ्ते यानी कि सिंस का प्रयोग करेंगे, और last week L A S T last यानी कि पिछले, वीक यानी कि सप्ताह, W double E K week, week में सप्ताह होता है हफ्ते, और डब्ल्यू ई ए के वीक मीन्स होता है कमज़ोर। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा इसकी स्पेलिंग में, W double E K week, week mean सप्ताह, और डब्ल्यू ई ए के वीक मीन्स क्या होता है, होता है कमज़ोर होता है। नेक्स्ट है, वह सुबह से अपना पाठ याद कर रही है। वह सुबह से, तो सी का प्रयोग करेंगे वह के लिए, सी। अब सी हमारा सिंगुलर है तो हैज़ आएगा, सी हैज़ बीन। याद करने के लिए हमारे मेन वर्ब के लर्न होता है, लर्निंग हो जाएगा, L E A R N I N G learning. Object लिखेंगे अपना पाठ यानी कि हर lesson, L E double S O N lesson. कब से याद कर रही है, सुबह से, यानी कि since morning, S I N since morning. दोस्तों अब आपको सिंस का प्रयोग कैसे करना याद हो गया ना। देखिए since morning, since evening, since last year, इस ऐसे जब आप इसको प्रैक्टिस करेंगे, इसलिए कहते हैं practice makes a man perfect. जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे ना, आपके डाउट क्लियर हो जाए होते चले जाएंगे और आपकी translation karne की स्पीड भी बढ़ती चली जाएगी। हम चार साल से गेंद खेल रहे हैं। तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, हम यानी कि वी, वी हमारा सब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है, तो इसके साथ हैव लगाएंगे, वी हैव बीन। अब हमारी मेन वर्ब खेलना है तो इसके हो जाएगा playing, P L A Y I N G playing. क्या खेल रहे हैं, ऑब्जेक्ट क्या है हमारा, गेंद खेल रहे हैं, तो यहाँ पे बॉल हो जाए प्लेइंग बॉल।
अब यहाँ पे लिखा है चार साल, मैंने अभी ट्रिक बताया था जहाँ पे संख्या के बाद सप्ताह, वर्ष या मंथ आ जाए ना, वहाँ पे क्या लगता है? फॉर लगता है। Ball for, F O R for, four, F O U R four, और साल के लिए year, Y E A R S, कई साल है ना तो ईयर्स लगेगा। तो अब आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी कि कैसे हम सिंस और फार का प्रयोग करते हैं। बाकी चीज़ें तो इसमें वैसे ही हैं, ठीक है। वे रोज़ाना सुबह सात बजे से खेत जा रहे हैं। सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे? They, T H E Y, they. उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, तो दे के है हमारा प्लूरल, इसके साथ लगाएंगे हैव। उसके बाद बीन की spelling B double E N been. उसके बाद जाने यानी कि गो, गो से बना है going, going object to the field यानी कि टू द खेत हो जाएगा, to the field, F I E L D, to the field. कब जाते हैं? सुबह सात बजे से वो रोजाना यानी कि एवरी डे, एवरी डे। अब सुबह सात बजे से खेत जा रहे हैं, तो सुबह है ना, सिंस का प्रयोग करेंगे, S I N C since seven o'clock in the morning, in the morning, M O R N I N G morning. अगला है मनीष पिछले छः वर्ष से मेडिकल परीक्षा पास करता आ रहा है। हमारा सब्जेक्ट क्या है इसमें? Manish, M A N I S H, Manish. Manish कैसा है? सिंगुलर है तो हैज़ का प्रयोग करेंगे, मनीष हैज़ बीन। अब हमारा सब मेन वर्ब क्या है? परीक्षा पास करना। पास के लिए होता है पासिंग, यहाँ पे I N G form passing. The object क्या है? मेडिकल परीक्षा है ना, तो द मेडिकल एग्जामिनेशन, परीक्षा एग्जामिनेशन। दोस्तों english जब आप लिखते हैं पढ़ते हैं ना, तो साथ में जो आपको स्पेलिंग नहीं याद है तो उसको स्पेलिंग भी आप उसकी याद करते रहिए, ताकि इससे क्या होगा ना, आपको रूल्स भी पता हो रहे हैं, साथ में आपकी वोकैब भी स्ट्रांग हो रही है। english में वोकैब बहुत स्ट्रांग होना ज़रूरी है। एग्जामिनेशन, अब यहाँ क्या लिखा है? पिछले छः वर्ष से, तो संख्या के बाद किसका प्रयोग हुआ है? वर्ष का, तो यहाँ पे क्या लगेगा? फार का प्रयोग करेंगे। Examination for the last six, S I X, six years. तो इस प्रकार से इसका translation हो गया, Manish has been passing the medical examination for the last six years, यानी कि मनीष पिछले छः वर्ष से मेडिकल परीक्षा पास करता आ रहा है। दोस्तों ये थे आपके present perfect continuous tense के अंतर्गत affirmative sentence यानी कि सकारात्मक वाक्य। अगर अभी भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के बीच में ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें ताकि मेरे नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.